दोस्तों, आज हम tata steel की बात कर रहे हैं। tata steel ने किया है बहुत बड़ा फैसला। यहाँ पे एक बड़ा एग्रीमेंट साइन हुआ है और इस एग्रीमेंट के तहत tata steel को होने वाला है बहुत सारा बेनिफिट। क्या है पूरा मामला, उसको समझने की कोशिश करेंगे। दूसरी तरफ tata steel का क्वार्टर फोर का रिजल्ट बहुत जल्द हमारे सामने आने वाला है। इस रिजल्ट के पहले क्या संभावना व्यक्त की जा रही है ब्रोकरेज हाउस की तरफ से, कैसा रिजल्ट रह सकता है और क्या रिजल्ट के बाद में एक पॉजिटिव माहौल बनेगा? क्योंकि वैसे अगर आप देखें तो पिछली बार बहुत भारी नुकसान हुआ था, लॉस में गई थी कंपनी। क्या इस बार भी कंपनी लॉस बताएगी या फिर एक शानदार बाउंस बैक देखने को मिलेगा? दूसरी तरफ देखें तो यहाँ पे स्टील सेक्टर को लेकर कुछ पॉजिटिव खबरें भी निकल के आ रही है और ये जो सारी बातें ये साबित भी कर रही है कि स्टील सेक्टर में आने वाले समय तेजी का दौर शुरू होगा, क्योंकि ऑलरेडी पिछले एक साल से स्टील सेक्टर बहुत ज़्यादा दबाव में था, लेकिन अब कुछ संभावना पॉजिटिव बनने लगे, क्योंकि एक तो इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर इंडिया की गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा फोकस कर रही है, रेलवेज के लिए भी बहुत सारे प्रोजेक्ट इस समय आ रहे हैं। और दूसरी तरफ अगर आप देखें तो जो ग्लोबल रीजन है वो भी थोड़े से अब आपको सेटल होते हुए दिखाई देंगे। तो ये सारी जो बातें ये साबित करी है कि आने वाले समय स्टील सेक्टर में तेजी आएगी तो फिर tata steel भी दौड़ सकता है। tata steel आप देख सकते हो कि ग्रीन स्टील का निर्माण करने की तैयारी कर चुका है। आने वाले समय में कंपनी अपने ग्रीन स्टील के आगे बढ़ेगी इस प्रोजेक्ट के तहत। तो इन सारी बातों को समझने की कोशिश करेंगे, लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले अगर हम बी एस ई सेंसेक्स की बात करें, इस समय डेढ़ बजे के आसपास का टाइम है, sixty thousand eight hundred twenty one के स्तर पे आपको दिखाई देगा one hundred seventy two point की तेजी, यानी point two eight percent up पर है बी एस ई सेंसेक्स। तो पॉजिटिव माहौल थोड़ा सा बना हुआ है। और यहाँ पे निफ्टी मेटल की बात करें तो five thousand seven hundred seventy seven के स्तर पे पॉइंट फोर टू परसेंट की तेजी है, लगभग आधा परसेंट की तेजी है। अब tata steel की बात करें तो आप देख सकते हो स्टॉक इस समय बिल्कुल आपको फ्लैट ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा। कल की शुरुआत देख सकते हो वन हंड्रेड सेवन पर थी और आज की शुरुआत भी वन हंड्रेड सेवन पर ही हुई, वन हंड्रेड एट का हाई भी बना और लो है वन हंड्रेड सेवन का, और इस समय भी स्टॉक वन हंड्रेड सेवन के आसपास ही है। तो लगभग आप देखो तो सीमित दायरे में स्टॉक ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा, इसमें कोई ज़्यादा अप डाउन आपको दिखाई देगा, मामूली सा स्लाइट आपको ट्रेंड ये जो है इस समय निगेटिव दिखाई देगा, लेकिन कुल मिला के इस समय एक ठहराव सा है। वॉल्यूम में भी आप देखो तो अच्छी खासी बढ़ोतरी आज, पिछले एक महीने पहले इसका थ्री करोड़ का वॉल्यूम था, वन करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले थ्री करोड़ का वॉल्यूम होता, वन करोड़ की ही डिलीवरी उठाई गई थी, और कल भी टू करोड़ का वॉल्यूम होता, वन करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी, और आज देख सकते हो कि साढ़े बारह के पहले ही टू करोड़ का वॉल्यूम हो चुका है, नहीं वॉल्यूम थ्री करोड़ तक जाने की संभावना है। अब यहाँ पे इसकी परफॉर्मेंस देखें तो 82 इसका 52 वीक का लो है और 133 52 वीक का हाई है। इस समय स्टॉक देख सकते हो कि अपने ऊपरी लेवल से देखें या फिर निचले, यानी उसके बीच में सेंटर में आपको दिखाई दे रहा है, यानी दोनों तरफ की मूवमेंट इस समय दिखाई दे रही है। अगर रिजल्ट बेहतर रहा तो ये ऊपर की तरफ जाएगा और रिजल्ट में कुछ कमी रही तो फिर स्टॉक थोड़ा हंड्रेड से नीचे जाने की भी संभावना बन सकती है। अब यहाँ पे tata steel का जो फैसला है वो बहुत ही शानदार है। tata steel ने A N D B global mining private limited, जिसको बोलते हैं ए बी जी एम के साथ में एक नया एक बिजनेस टाइप किया है, और इस बिजनेस के माध्यम से देखें तो अन्वेषण, संसाधन मूल्यांकन और माइनिंग प्लानिंग और शेड्यूलिंग और देख सकते हो कि निवेश थीसिस, डिजिटल, स्वच्छ, हाइब्रिड, ये सारे के सारे जो क्षेत्र है, जो माइनिंग के क्षेत्र है, उनमें तकनीकी सेवाएं प्रदान करने के लिए एक बैंक योग्य सहकारी अध्ययन और ऑनर्स इंजीनियरिंग और परियोजना प्रबंधन के लिए कारोबार सहयोग के लिए एक हस्ताक्षर किए। तो इस बिजनेस टाइप के माध्यम से देखें तो tata steel के लिए माइनिंग क्षेत्र में कई नए राहत के द्वार भी खुलेंगे और आने वाले समय कुछ नई अपॉर्चुनिटी भी निकल के आएगी। tata steel ABGM India के साथ मिलकर काम करेगी, जो भारत और विदेश के कारोबार में अवसरों को पता लगाने के लिए अपनी दक्षिणी अफ्रीकी इकाई के साथ में इंटरफेस करेगी। स्टील वैल्यू चेन सहित खनन और धातुओं में परियोजनाओं को डिलीवर करने के लिए एक दूसरे की तकनीकी और रणनीति एक दूसरे की ताकत भी बनेगी। तो यहाँ पे इस बिजनेस टाइप पे देख सकते हो tata steel के वाइस प्रेसिडेंट जो रॉ मटेरियल के हैं डीबी सुंदरम रामम, उनका कहना है कि हम tata steel के प्राकृतिक संसाधन प्रभाव के साथ एक सदी के से भी अधिक समय से सस्टेनेबल माइनिंग के लिए खनन व्यवसाय में है और इसमें कैप्टिव माइंस के लिए विभिन्न अन्वेषण और खान योजनाएं सेवाएं प्रदान करते हैं। हमने अपने साझेदारों के साथ tata steel इंडस्ट्रियल कंसल्टिंग के माध्यम से tata steel के बाहर माइनिंग उद्योग के लिए व्यावसायिक रूप से खदान तकनीकी सेवाओं की पेशकश शुरू कर दी है और यह समझौता वैज्ञानिक और सस्टेनेबल खदान विकास क्षेत्र में भारत के विशेष रूप से सामान्य अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ऐसी सेवाओं को मानकों को बढ़ाने के लिए और दक्षता बढ़ाने में पूरा सहयोग करेंगे। tata steel की बात को सबसे ज़्यादा भौगोलिक रूप से विविध इस्पात उत्पादों में से एक कंपनी है जो खनन से लेकर तैयार उत्पादों के निर्माण और विपणन तक का काम पूरी तरह से कंपनी करती है और इसका बिजनेस मॉडल काफ़ी अच्छा है। A N D B global mining के प्रबंध निवेशक की बात करें जो देवेंद्र व्यास है, उनका कहना है कि हम tata steel के साथ मिलकर माइनिंग, प्लानिंग, इंजीनियरिंग और परियोजना प्रबंध सेवाएं प्रदान करने के लिए काम कर रहे हैं, जिससे ग्राहकों के लिए अनुकूलित और एंड टू एंड समाधान शामिल है। काफ़ी अच्छा बिजनेस टाइप है जिसके माध्यम से आने वाले समय tata steel के बिजनेस में और वृद्धि की संभावना बनेगी। अब जैसे कि क्वार्टर फोर आने वाला है, तो यहाँ पे क्वार्टर फोर के पहले देखें तो जी बिजनेस की तरफ से यहाँ पे कुछ रिजल्ट को लेकर आगाही की गई है। उनके हिसाब से इस बार जो Net Profit है उसमें 97% की गिरावट हो सकती है ईयर ऑन बेसिस पे, यानी प्रॉफिट जो है वो 288 रुपीज़ के आसपास रहेगा। तो यहाँ पे गौर करने वाली बात है कि पिछली बार तो भारी नुकसान हुआ था, तो ये भी हमें खास गौर करना है। tata steel के रिवेन्यू की बात करें, यहाँ पे 14.3% की गिरावट देखने को मिल सकती है, जो 59,418 रुपीज़ के आसपास रह सकता है ईयर ऑन बेसिस पे। और कंपनियाँ इस बार एबिटा 13,107 रुपीज़ के आसपास रह सकता है, जो 11,241 रुपीज़ के आसपास था पिछले क्वार्टर में। लेकिन अगर हम ईयर ऑन बेसिस पे देखें तो 46.8% की गिरावट देखने को मिल सकती है। यहाँ पे देखिए मार्च की जो इनके सेल्स के जो आंकड़े निकले हैं, जिसमें इनका sales six percent quarter on quarter basis पे वृद्धि दिखा रहा था और ईयर ऑन बेसिस पे देखें तो 12% की गिरावट दिखा रहा था। तो इस हिसाब से देखें तो जो इस बार जो रिजल्ट है वो पिछली बार के मुकाबले अच्छा हो सकता है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे तो रिजल्ट बेहतर रह सकता है, लेकिन अभी ईयर ऑन बेसिस पे गिरावट की संभावना बन रही है।
जी बिजनेस की तरफ से कहा गया है कि जो प्राइस डिक्लाइन है उसका बेनिफिट मिल सकता है। कोकिंग ऑयल की प्राइस कम हुई, इसका फायदा आयरन और स्टील के सेक्टर के लिए बेनिफिट वाला है, तो इसमें tata steel को इसका बेनिफिट देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि जी बिजनेस का कहना है कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे रिजल्ट तो बेहतर रह सकता है, लेकिन ईयर ऑन बेसिस पे गिरावट हो सकती है। तो वैसे भी देखें तो अगर आप पिछले इसके रिजल्ट देखें तो रिवेन्यू की बात करें दिसंबर 2021 में sixty thousand seven hundred eighty three को बीस के आसपास था, जो दिसंबर 2022 में गिर के fifty seven thousand eighty four को बीस के आसपास आया। तो पिछले कई समय से देखें तो लगातार रिवेन्यू कम हो रहा है और इसमें कोई बड़ी बात नहीं, इस बार भी रिवेन्यू थोड़ा सा कम हो सकता है। लेकिन प्रॉफिट लॉस की बात करें तो दिसंबर 2021 में nine thousand five hundred seventy three को बीस का भारी प्रॉफिट था, लेकिन दिसंबर में two thousand two hundred twenty four को बीस का प्रॉफिट की जगह पे लॉस हो गया। लेकिन अगर इस बार टू हंड्रेड ट्वेंटी एट को बीस का भी प्रॉफिट अगर दिखा दिया कंपनी तो ये एक अच्छी बात हो जाएगी, क्योंकि पिछली बार कंपनी लॉस में आ गई थी और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी थोड़ा सा भी अगर प्रॉफिट में कंपनी आ जाए तो फिर प्राइस बढ़ने की संभावना बहुत ज़्यादा हो जाएगी। तो यहाँ पे एक बड़ी अपडेट और निकल के आई, जैसे कि tata steel ने अपनी जो प्लांट के ऊपर हाइड्रोजन गैस का इस्तेमाल शुरू किया है, जिसमें 40% हाइड्रोजन मिला जाएगा, जिससे आने वाले समय नेट जीरो कार्बन पॉलिसी पे जाना चाहते हैं 2045 से उसको पूरा किया जा सके। तो यहाँ पे देख सकते हो कि अब जो इसको लेकर अंदाज़ा लगाया गया कि 2030 तक कम से कम 3 लाख टन हाइड्रोजन की जरूरत पड़ेगी tata steel को अपने ग्रीन स्टील के सपने को पूरा करने के लिए। तो यहाँ पे tata steel आप देख सकते हो ट्रायल इंजेक्शन हाइड्रोजन का गैस का शुरू कर दिया है, जिसमें ब्लास्ट फर्नेस में उसको इस्तेमाल किया जा रहा है और आने वाले समय इसको और इसकी क्वांटिटी को बढ़ाया जा सकता है। नहीं जो पोल्यूशन हो रहा है उसको किस तरह से कम करना है इसके लिए कोशिश की जा रही है। tata steel ने पहले से ही अपनी शुरुआत कर दी है, चाहे इंडिया में हो या फिर नीदरलैंड के प्लांट हो, यूके के, सब जगह पे वो ग्रीन स्टील का निर्माण कार्य में आगे बढ़ना चाहते हैं और जो पॉल्यूशन है उसको कम करना चाहते हैं। tata steel की तीनों कंपनियां, चाहे tata steel हो या फिर टाटा पावर या टाटा मोटर, सब ग्रीन का पॉलिसी की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, यानी आने वाले समय नेट जीरो कार्बन पॉलिसी पर हर कंपनियां जानी चाहती है और इसी के लिए बड़ा सपना है और इसके लिए एक बहुत ज़्यादा भारी मात्रा में यहाँ पे देखें तो इस समय हाइड्रोजन की जरूरत पड़ेगी और इसकी तैयारी शुरू कर दी गई। तो tata steel के लिए एक माइलस्टोन अचीवमेंट होने वाला है। ऐसे में आने वाले समय तेजी का दौर जरूर आएगा tata steel में। एक बार हम इसके पीवट लेवल को चेक लेते हैं तो यहाँ से अगर गिरावट होती है तो 104 का फर्स्ट सपोर्ट है, ये टूटा तो स्टॉक आपको 102 तक जाता हुआ दिखाई देगा और ज़्यादा गिरावट हुई तो फिर 99 तक जा सकता है, यानी बड़ी गिरावट में 100 के नीचे जाने की संभावना बन जाएगी। पॉजिटिव माहौल बना तो 109 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है, इसको पार करते ही आपको 112 तक स्टॉक जाता हुआ दिखाई देगा और वहां तक पहुंच गया तो फिर 114 तक जा सकता है। तो कुल मिला के देख सकते हो कि पूरा का पूरा दारोमदार इस समय रिजल्ट के ऊपर है। रिजल्ट में अगर अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ तब तो स्टॉक 120 को पार कर सकता है, लेकिन पिछली बार के मुकाबले इस बार भी अगर कंपनी लॉस में चली गई तो फिर भारी गिरावट हो सकती है और फिर स्टॉक हो सकता है कि फिर 100 से नीचे जाए और उसमें काफ़ी बड़ी गिरावट हो। इसलिए अभी अगर आपको नया इन्वेस्टमेंट करना तो एक बार रिजल्ट का इंतजार जरूर करें, लेकिन जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है उसको tata steel में जरूर निवेश करना चाहिए, क्योंकि आने वाले समय एक बड़े मर्जर प्लान के साथ कंपनी आगे बढ़ रही है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.